नमस्कार, मैं ब्रजमोहन और आप देख रहे हैं Janhit Awaz. Special bulletin for Bahujan community में एक बार फिर से स्वागत है। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं उन खबरों की जिन्हें मनुवादी मीडिया द्वारा छापने की जगह पर छिपाया जाता है या फिर तोड़ मरोड़ कर अपने आकाओं को फायदा पहुंचाने के हिसाब से खबर बताया जाता है। इसलिए हम अपने प्रोग्राम में देश विदेश की सभी ऐसी खबरों को प्रमुखता से दिखाते हैं, गोदी मीडिया आपको नहीं दिखाती। तो बने रहिए मेरे साथ, उस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। तो शुरू करते हैं आज की मुख्य खबरें, वो भी विस्तार से। पहली खबर है, आज पांच सितंबर शिक्षक दिवस है। तो सबसे पहले देश के सभी नन्हे मुन्ने बच्चों सहित जो भी युवा छात्र जीवन में संघर्ष कर रहे हैं, सभी को शिक्षक दिवस की बहुत बहुत बधाई। वैसे तो हमारे देश के इतिहास में शिक्षक और छात्रों, खासकर शूद्र छात्रों के बीच संबंध काफी निराशाजनक रहे हैं। हम शूद्र छात्रों को शिक्षा ग्रहण करने के लिए कुछ विशेष कीमत चुकानी पड़ी है, चाहे वो इतिहास में द्रोणाचार्य को एकलव्य द्वारा अंगूठा देना हो या पिछले ही दिनों में राजस्थान के जालौर में कीमत जान गंवा के चुकानी पड़ी हो। देश में इसी छात्र और शिक्षक के रिश्तों को वरिष्ठ पत्रकार दिलीप मंडल ने कुछ इस प्रकार लिखा है। राधा कृष्ण उपराष्ट्रपति थे तो उन्नीस सौ चौरानवे में अपनी सरकार से खुद को भारत रत्न दिलवा लिया। फिर राष्ट्रपति थे तो कहा कि मेरे नाम इतिहास में अमर करवाना है, मेरे बर्थडे पर टीचर्स डे मनाया जाए। उन्होंने अपना नाम छब्बीस बार नोबेल प्राइज के लिए भिजवाया, लेकिन हो नहीं पाया। उन्होंने बेटा होने का लंबा इंतजार किया, छठी संतान लड़का हुआ, फिर रुक गए। इंटरकास्ट मैरिज के प्रबल विरोधी थे। उनकी थीसिस भी विवादित हैं। वे अच्छे आदमी थे। सादर नमन। उत्तर प्रदेश की डबल इंजन सरकार में दशकों से संविदाकर्मी अल्प मानदेय में जीवन व्यतीत कर अवसाद में आत्महत्या कर रहे हैं। जैसे मैं हमेशा अपने प्रोग्राम में आपसे कहता हूं कि सरकार केवल पूंजीपतियों को ध्यान में रखकर ही नीति बनाती है। एक ऐसा ही उदाहरण इस खबर में है कि कैसे शिक्षा विभाग में कार्य कर रहे शिक्षक बंधुआ मजदूरी करने को मजबूर हैं और आए दिन बेबसी में आत्महत्या करना तो आम हो गया है। ये एक अखबार की कटिंग है जिसमें लिखा है, पिछले बीस वर्षों से उज्जवल भविष्य का सपना देख रहे छात्र बंधुआ मजदूरी कर रहे हैं। इस महंगाई के जमाने में ये शिक्षा मित्र मात्र पैंतीस सौ रुपए प्रति महीने पर काम करने को मजबूर हैं। सरकार इनके वेतन बढ़ाने पर कोई ध्यान नहीं दे रही है। आज शिक्षक दिवस के मौके पर तीसरी BADI KHABAR मध्य प्रदेश से है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मामा शिवराज सिंह चौहान ने एक बहुत बड़ा घोटाला करने के साथ साथ जिन्हें राष्ट्र निर्माता कहा जाता है, हजारों शिक्षकों के साथ फ्रॉड किया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इन शिक्षकों को प्रशिक्षण के नाम पर भोपाल बुलाते हैं। इस कार्यक्रम में न तो शिक्षकों के हित में कोई फैसला लिया जाता है और न कोई प्रशिक्षण दिया जाता है, केवल भाषणों का जुमला शिक्षकों को थमा दिया जाता है। आप इन शिक्षकों का दर्द सुनिए, कैसे वे अपनी पीड़ा बता रहे हैं।
नाम पर भोपाल बुलाया गया हमारे नवनियुक्त भाई और बहनों को बहुत सारी अपेक्षाएं थी, उनको जो वेतन में कटौती की गई थी उस वेतन को बढ़ाना था, उनकी परिवीक्षा अवधि तीन वर्ष की गई थी उसको घटाकर दो वर्ष करना था। इसी आशा और अपेक्षाओं के साथ में हमारी माता बहनें अपने बच्चों को लेकर भोपाल में आई थी और प्रशिक्षण के नाम पर सरकार ने भोपाल बुलाकर उनके साथ में मजाक, क्रूर मजाक करने का काम किया है। ये एक तरह से देखा जाए तो शिक्षकों के साथ में बहुत बड़ा मजाक है। आपको शिक्षकों का सम्मान करना ही था तो आप व्यवस्थित तरीके से आप अपने हाउस में बुलाते, सम्मेलन के नाम पर बुलाते, आपने प्रशिक्षण के नाम पर आर्डर देकर यहाँ पर बुलाया और करोड़ों रुपए की बर्बादी की, जिससे पूरे प्रदेश के लाखों लाख शिक्षकों में आक्रोश व्याप्त है। आज इसी पंडाल में बैठे हुए एक बहन का मेरे पास फोन आया, वो श्योपुर जिले से आई थी, ग्यारह माह से उनको नियुक्त हुए, उसके बाद में आज तक वेतन नहीं मिला। आप कौन से सम्मान की बात करते हैं? आप कौन से गुरुओं को सम्मान देने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं? केवल और केवल इस सरकार ने शिक्षा जगत का और शिक्षा का जितना सत्यानाश किया, शायद ही कल्पना की जा सकती है। यदि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री जी को यदि शिक्षकों का सम्मान करना था, इनको प्रशिक्षण देना था, तो ऑनलाइन प्रशिक्षण भी दे सकते हैं। आज पूरा दुनिया में डिजिटल डिजिटलाइजेशन हुआ है, डिजिटल की दुनिया है, तो बहुत सारे प्रशिक्षण ऑनलाइन होते हैं, ऑनलाइन भी प्रशिक्षण दे सकते थे। किसी भी प्रकार का एक भी प्रशिक्षण की बात कुछ नहीं कही। माननीय मुख्यमंत्री जी ने मीठी मीठी बातें कही और अच्छी अच्छी कहानियां सुनाई कि नर्मदा जी अमरकंटक के बजाय विंध्याचल से पाँच सौ रुपए में निकलती थी, वेतन बढ़ाने का तो काम किया, लेकिन जो छोटी छोटी समस्याएं थी जिसके समाधान की ओर सरकार ने आज तक एक भी कदम नहीं उठाया। इसी को लेकर मध्य प्रदेश के शिक्षक पाँच सितंबर शिक्षक दिवस को पूरे ब्लॉक स्तरों पर अपनी मांगों को लेकर ज्ञापन देंगे, चौबीस सितंबर को जिलों में ज्ञापन देंगे और दो तारीख दो अक्टूबर को भोपाल की सड़कों पर सत्याग्रह आंदोलन करेंगे। और हमारी मांगों का निराकरण यदि सरकार ने नहीं किया तो सरकार को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। आज इस पंडाल में पहुंचे हजारों भाई और बहन खुश होने के बजाय नाराज और दुखी होकर जा रहे हैं। उनके साथ में क्रूर मजाक किया गया है। सरकार को ऐसा काम नहीं करना चाहिए।
अभी कल दिल्ली के रामलीला मैदान में कांग्रेस की महंगाई के खिलाफ हल्ला बोल रैली थी। इस रैली में राहुल गांधी के एक भाषण से एक क्लिप को कट करके बीजेपी की I T cell viral कर रही है, जिसमें राहुल गांधी से आटे का भाव प्रति लीटर बोल दिया था।
आटा बाईस रुपए लीटर आज।
हालांकि उन्होंने तुरंत प्रति किलो बोला, लेकिन इस बीजेपी के पास और कोई काम तो है ही नहीं, सिर्फ ऐसी क्लिप को ही वायरल करके अपने आप को चीन या पाकिस्तान से युद्ध लड़ना समझते हैं। शायद इसी के जवाब में एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें जवान बहुत ही खतरनाक ढंग से फिसलती है। अब गिरिराज जी को ही सुनिए। दो हज़ार उन्नीस में करियर की पीक पर इन्होंने मोदी को आतंकवाद का समर्थक बता दिया।
पाकिस्तान के एजेंडे को स्थापित करना चाहता।
ये आज से नहीं, जब से मोदी जी की सरकार बनी, लेकिन मोदी जी ने आतंकियों का समर्थन किया, सेना को गाली दी, लेकिन मोदी जी ने पूरे देश में पहले विस्फोट होता था, अब कश्मीर के अढ़ाई और तीन जिलों में घुसेड़ दिया है। और अगली सरकार बनेगी तो पाकिस्तान को भी उसी तरह बिल में घुसेड़ दिया जाएगा। लेकिन कांग्रेस हर चुनाव के पहले एक राजदूत रखता है। मणिशंकर अय्यर पहले राजदूत थे, जो जाकर के वहां कहते थे कि मोदी हटाओ, तभी।
वायरल वीडियो क्लिप को ही सही तथ्य मान लिया जाए तो देश में प्रधानमंत्री से बड़ा कोई आतंकवादी हो ही नहीं सकता। अगली BADI KHABAR उत्तर प्रदेश से, देखिए कैसे अमृतकाल है। योगी जी के लड़ाकू पुलिसकर्मी एक दूसरे पर दिखा रहे हैं दम। जालौन में नशे में धुत पुलिसकर्मी सरेराह आपस में कर रहे हैं मारपीट। इससे ज्यादा योगी जी के लिए क्या शर्मनाक हो सकता
मोटरसाइकिल वाले क्या एक कोई वीडियो बनाओ, उनको डालो। हाँ, वीडियो बनाओ उतने जल्दी गाँव को बना।
है। ऐसी अनुशासनहीन पुलिस भला कैसे कानून व्यवस्था को नियंत्रित कर सकती है? मेरी तो समझ से परे। आपके पास कोई सुझाव हो तो comment बॉक्स में जरूर बताएं। अगली खबर भी यूपी के आगरा से है। देखिए किस तरह से खनन माफिया खुलेआम गुंडागर्दी से टोल बूथ का बैरियर तोड़कर रेत से भरे तेरह ट्रैक्टर निकाल ले जाते हैं।
बहुत ही स्पीड में है यार, कोई सामने आए तो चढ़ा के चला जाए।
इस पे एक सोल्यूशन है सर, आप कर सकते हो, मैं बताता हूँ।
क्या योगी जी यही है आपका सुशासन? तो आपने देखा देश से किस प्रकार की एक से एक अचंभे कर देने वाली, अचंभे में डाल देने वाली खबर सामने आई है। शिवराज सिंह चौहान जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री अपने आप को गरीबों का और वहाँ के युवाओं का मामा कहते नहीं थकते, उन्होंने शिक्षकों के साथ किस प्रकार से फ्रॉड किया। करीब बाईस हजार शिक्षकों को शिक्षक प्रशिक्षण के नाम पर भोपाल बुलाते हैं और उन शिक्षकों को प्रशिक्षण के नाम पर मात्र बीजेपी की नीतियों से अवगत कराया जाता है और केवल और केवल उन शिक्षकों को मिलता है तो सिर्फ भाषण, न शिक्षकों के वेतन बढ़ाने पर कोई बात होती है। तो आप देख सकते हैं देश में किस प्रकार का माहौल है। आगरा में देखिए किस प्रकार से जो मतलब खनन माफिया है बिना किसी डर भय, बिना किसी संकोच के लगातार एक के बाद एक तेरह ट्रैक्टर को निकाल ले जाते हैं। इतने में भी योगी पुलिस को कोई आहट नहीं सुनाई देती है। क्या इस प्रकार सरेआम तेरह ट्रैक्टरों को दबंग खनन माफिया निकाल ले जाते हैं? क्या इसमें शासन प्रशासन में बैठे लोगों की मिलीभगत नहीं हो सकती है? आपको क्या लगता है? अगर आप आगरा या इस घटना के आसपास के हैं तो हमें comment करके जरूर बताएं। फिलहाल आपका इन सभी खबरों पर क्या कहना है, आप क्या सोचते हैं, क्या राय रखते हैं, अपना सुझाव comment बॉक्स में जरूर दें। उस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने साथियों में शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। आप देखते रहिए JANHIT AWAZ. नमस्कार।